हाय गाइस, स्वागत है आपका Anju stitching idea channel पर। तो फ्रेंड्स, आज हम कतरन से बनाने वाले हैं सर्दियों के लिए बहुत ही प्यारा gadda कहो, doormat कहो, paydan कहो, बहुत ही यूज़फुल चीज़ लेकर आई हूँ। और बनने के बाद जो इसका लुक है वो बहुत ही प्यारा आया है। आप भी देखना वीडियो के एंड में और कमेंट में ज़रूर बताना कि आपको ये आइडिया कैसा लगा। और एक इसमें मैंने बेडशीट का यूज किया है, आप चाहो तो इसमें कट्टे का भी यूज कर सकते हो, आप चाहो तो कट्टा ना भी डालो। बेडशीट आप ज़्यादा लेयर में ले लेना, यानी कि तीन बार लेयर कर लेना बेडशीट का। अगर बेडशीट आपके पास ज़्यादा नहीं है तो आप कट्टे का यूज कर सकते हो इसमें। तो फ्रेंड्स, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस करना ताकि आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच सके। तो मैंने लंबी पट्टियाँ कट करके ले ली है, तीन इंच की चौड़ाई है, सत्ताईस इंच इनकी लंबाई है। और इनको हम देखिए इस प्रकार से मैचिंग के हिसाब से रखेंगे। आप वीडियो में देख सकते हो, उसी प्रकार से रखना है हमें। तो मैंने इनको सेट करके रख लिया। अब देखिए एक के ऊपर एक ऐसे रखते जाएंगे और इन सबको हमें क्या करना है, सिलाई से अटैच करना है। तो सिलाई से अटैच करते टाइम भी ध्यान देना है। देखिए सबसे पहले हमने इसके साथ में इसको जोड़ा है, इनको हम फैलाएंगे नहीं, जैसे हमने सेट करके रख रखा उसी हिसाब से उठाते जाएंगे, एक एक और सिलते जाएंगे। और इस चीज़ का भी ध्यान रखना है, जिस तरीके से मैंने कलर मैच इसमें सेट कर रखे हैं, आपको भी इसी प्रकार से कलर मैच सेट करने हैं, नहीं तो फिर बाद में आपको दिक्कत होगी अगर आपने सारी पट्टी अलग अलग कलर की ले ली तो। हमें दो एक पट दो पट्टी एक कलर की चाहिए इसमें, और सिर्फ बीच वाली जो पट्टी है वो हमें अलग कलर की चाहिए सबसे। तो इस चीज़ का ध्यान रखना है, नहीं तो बाद में आपके गड़बड़ हो जाएगी डिज़ाइन में। देखिए इस प्रकार से जोड़ते जाएंगे हम, एक के बाद एक एक सारी पट्टियाँ मैंने इस प्रकार से जोड़ ली हैं। शॉर्टकट में बता रही हूँ, नहीं तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। तो हमारी ये सारी पट्टियाँ हैं जो जुड़ गई हैं। इनको अच्छी फिनिशिंग देने के लिए हमें देखिए इसके ऊपर प्रेस कर लेना है। प्रेस से ये सारी अच्छे से बैठ जाएंगी। सिलाई जो है वो सिलाई मार्जिन जो है सबका मैंने एक तरफ किया है नीचे से, और अच्छे से टाँकों के ऊपर हम प्रेस कर लेंगे। मैंने प्रेस कर ली। अब देखिए यहाँ पर तीन इंच पे हम कॉर्नर पे निशान लगाएंगे और लंबे में लगा देंगे इस निशान को। अब यहाँ से हम इसकी कटिंग कर लेंगे। अब देखिए हम क्या करेंगे, एक पट्टी को तो कट कर लेंगे नाप करके, और फिर हमें इस पट्टी को पलटेंगे और फिर इसी के नाप से हम सारी पट्टियाँ कट कर लेंगे। तो देखिए मैंने सारी पट्टियाँ कट कर ली हैं इसी के नाप से एक एक करके। इससे आपको बार बार मार्किंग नहीं करनी पड़ेगी। ये देखिए सारी कट करने के बाद हमें इनको कुछ इस प्रकार से डिजाइन से रखना है। नीचे से एक बॉक्स छोड़ते जाएंगे और एक बॉक्स छोड़कर हम इनको क्रॉस में इस प्रकार रखते जाएंगे सबको।
ये देखिए सारी पट्टी मैंने कुछ इस प्रकार से क्रॉस में रख ली है। अब हमें क्या करना है, इनको सबको आपस में अटैच कर लेना है सिलाई से। बीच में सिलाई लगाएंगे और सबको अटैच कर लेंगे, इस प्रकार से रखेंगे और इसके ऊपर हम सिलाई लगा लेंगे। तो सारी पट्टियाँ हमें इसी प्रकार से जोड़ लेनी है। ये देखिए मैंने जोड़ ली है और जोड़ने के बाद मैंने एक बार प्रेस कर ली। अब इस कॉर्नर से इस कॉर्नर तक हमें इसकी कटिंग कर लेनी है और जो पीस हमारा कट के निकला है आगे उसको यहाँ लेकर आएंगे यूं का यूं, और यहाँ पर हमें इसको जोड़ना है। तो देखिए अगर आप अलग-अलग कलर की पट्टियाँ लेते तो उससे क्या होता, आपके यहाँ पर आकर दिक्कत हो जाती, तो इसीलिए आपको दो पट्टी सेम कलर की लेनी है। इस तरीके से हमें छह पट्टियाँ जो है सेम, जो है दो दो पट्टी सेम कलर की लेते हुए लेनी है और सातवीं पट्टी जो है हमें वो अलग कलर की लेनी है बीच वाली। इस चीज़ का ध्यान रखना बस आप, फिर आपकी डिज़ाइन जो है परफेक्ट बनेगी। और साइड में से एक्स्ट्रा कॉर्नर कट करके निकाल देंगे। अब देखिए मैंने कट्टा लिया है जिसकी चौड़ाई है उन्नीस इंच की और लंबाई है सत्ताईस इंच की। इसके ऊपर मैंने बेडशीट को रख लिया, बेडशीट आप डबल रखना इस पर। और फिर इसको देखिए सेंटर में लंबाई की साइड सेंटर निकालेंगे हम इसका, यहाँ पर कट लगा लेंगे छोटे छोटे। और अब सेंटर से सेंटर मिलाएंगे हम मेन फैब्रिक का, जो इसका बीच वाला येलो का कॉर्नर है ये इसका सेंटर है, तो सेंटर से सेंटर मिलाएंगे, इसको ऐसे रखेंगे। अब देखिए इसको अटैच करने का जो तरीका है वो बिल्कुल थोड़ा सा अलग रहेगा। हम इसको ऐसे पलटेंगे और जो पहले से सिलाई लगा रखी हमने उसके ऊपर सिलाई लगाएंगे, ऐसे खिसकाते जाएंगे और इनके ऊपर हम ऐसे सिलाई लगाते जाएंगे। ऊपर से हमें सिलाई नहीं लगानी है इसके ऊपर, गुम सिलाई से हमें इसको अटैच करना है। मशीन के ऊपर भी मैं आपको समझा दूंगी तो आपको इजी रहेगा। ये देखिए हम जैसा सेट था वैसे के वैसे मैंने यहाँ पर इसको पकड़ लिया है एकदम टाइट करके, खिसकना नहीं चाहिए उधर उधर, नहीं तो गड़बड़ हो जाएगी फिर। ये देखिए यहाँ पर मैंने सिलाई लगा दी है। अब सेकंड वाला जो है पार्ट उसमें इजी रहेगा, उसमें प्रॉब्लम नहीं आएगी, वो अपने आप सेट हो जाएगा। इस चीज़ का ध्यान रखना कि सलवट नहीं आनी चाहिए, एकदम फिनिशिंग के साथ हाथ से फैलाते हुए हमें इसके ऊपर सिलाई लगाना है, नीचे सलवट नहीं आनी चाहिए। अब उसके बाद देखिए यहाँ पर कुछ इस प्रकार से हम जमा लेंगे और इसके ऊपर हम सिलाई लगा लेंगे। बिल्कुल आसान तरीका है इसको बनाने का और ये बनने के बाद बहुत ही प्यारा बनकर इसका लुक आएगा। मुझे तो अच्छा लगा, आप कमेंट में ज़रूर बताना जब ये पूरा फाइनल बन जाए उसके बाद देखकर फिर आप कमेंट करना कि आपको कैसा लगा। तो देखिए एक एक करके हम सारी सिलाइयों के ऊपर इसी प्रकार से सिलाई लगा लेंगे इसके ऊपर।
सारी सिलाइयाँ इसकी लग गई हैं। अब जो साइड में जो जिस कलर का कपड़ा है हमारा, उसी कलर की हमें जो है पट्टियाँ कट करके लेनी है दो, सेम कलर की। तो देखिए मैंने ले ली है सेम कलर की दो पट्टी। लास्ट में जितना हमारा कपड़ा बच रहा है इतनी चौड़ाई लेनी है, लंबाई इसके बरोबर लेनी है। इसको यहाँ पर पलटेंगे और यहाँ पर सिलाई लगा लेंगे। लास्ट में जितना फैब्रिक बच रहा है हमारा नीचे कट्टे का और उसका, उसको कवर करना है। यहाँ सिलाइयाँ लग गई हैं। अब इसको पलट लेंगे और यहाँ पर भी सिलाई लगा लेंगे इसके, ताकि इधर उधर नहीं खिसकेगा। बाद में हमें इसके ऊपर जो है फिनिशिंग देनी है। तो यहाँ पर मैंने देखिए एक पट्टी ली, इसको यहाँ पर अटैच करेंगे और इसकी चौड़ाई रहेगी तीन इंच की। अब दूसरी साइड भी एक पट्टी को रखेंगे, इसकी भी चौड़ाई तीन इंच की है। सारी पट्टियों की अब आगे जो है इसमें लगेंगी वो तीन इंच की चौड़ाई की रहेंगी। अब इसको पलट लेंगे सीधी साइड और यहाँ पर हमें देखिए इसको ऐसे फोल्ड करके इसके ऊपर सिलाई लगानी है। बाहर की साइड एक इंच की चौड़ाई की हमें ये पट्टी तैयार करनी है, बाकी एक्स्ट्रा कपड़ा है उसको अंदर फोल्ड कर देंगे। साइड वाली दोनों पाइपिंग हमें इसी प्रकार से बनानी है। तो देखिए मैंने बना दी है। अब हम इसको इस साइड से फिनिशिंग देना है तो इसको पलट लेंगे। इसे इस साइड थोड़ा सा अलग तरीके से देना फिनिशिंग। देखिए यहाँ पर एक इंच एक्स्ट्रा कपड़ा लेके अंदर की साइड हमें फोल्ड करना है। अब इसके ऊपर आधा इंच सिलाई मार्जिन छोड़ते हुए हमें सिलाई लगाना है। लास्ट में देखिए हमें एक इंच एक्स्ट्रा कपड़ा लेना है और इसको भी देखिए अंदर की साइड फोल्ड करेंगे और फिर हम यहाँ पर सिलाई लगा देंगे। अब जब हम इसको सीधा करेंगे तो कॉर्नर के ऊपर ऑटोमेटिक सिलाई फिनिशिंग आ जाएगी और आपको दिक्कत नहीं होगी। बहुत आसान तरीका है कॉर्नर पर फिनिशिंग देने का। अब इसको फोल्ड करेंगे अंदर की साइड और यहाँ पर कॉर्नर से हम सिलाई देना इसको शुरू करेंगे और पूरा लंबे में हम इसको सील लेंगे। कॉर्नर पर फिनिशिंग देने का ये बहुत ही आसान सा और सिंपल सा तरीका है और बहुत अच्छी इससे फिनिशिंग आती है, तो आप इसी को यूज करके देखना। ये देखिए फिनिशिंग के साथ हमारी ये कॉर्नर बनकर इसकी तैयार हो गई है। अब हमें सेम तरीके से दूसरी साइड भी फिनिशिंग देनी है। इसमें इसको पलटेंगे, इसके ऊपर पट्टी रखेंगे तीन इंच चौड़ी और एक्स्ट्रा कट करेंगे हमें एक इंच ऊपर से एक इंच नीचे से और इसको इस प्रकार से फोल्ड करते हुए इसको सील लेंगे और पलट कर इसको फोल्ड करते हुए हम इसके ऊपर भी सिलाई लगा देंगे, जैसे हमने पहले वाली की है सेम तरीके से इसको भी वैसे ही करना है। तो फ्रेंड्स ये फाइनल लुक है। आप इसको गद्दे की तरह बनाओ तो नीचे आपको कट्टा यूज नहीं करना, सिर्फ बेडशीट यूज करना है। बीच में आप इसमें एक्स्ट्रा कपड़ा डाल सकते हो। देखिए इसकी किनौर के ऊपर कितनी अच्छी फिनिशिंग आई है। उल्टी साइड भी देखिए बिल्कुल इक्वल बनकर तैयार हुआ है। आप इसको गद्दे की तरह, मैट की तरह, टेबल मैट भी इसको यूज कर सकते हो। देखिए कितना अच्छी तरीके से बनकर तैयार हो गया है। आप ज़रूर बताना कमेंट में आपको ये कैसा लगा मेरा आइडिया। और सारा मैंने वेस्ट मटेरियल से बनाया है, आप इसको पुराने कपड़ों से बना सकते हो। अगर आपके पास कतरन पड़ी है तो कतरन से बना सकते हो। उम्मीद करती हूँ मेरा आज का आइडिया आपको पसंद आया होगा। पसंद आया हो तो लाइक कमेंट एंड शेयर ज़रूर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए, बाय।